हेलो फ्रेंट्स आज हम बात करेंगे कि कौन से जोन से कितने फोर्म भरे जा चुके हैं और जिनों ने फोर्म अभी तक फिल नहीं किया है वो कौन से जोन से फिल फोर्म करे ताकि उनका नंबर असानी से पढ़ जाए तो चलिए शुरू करते हैं सबसे पहले बात करते हैं एहमदाबाद की तो एहमदाबाद में अभी तक 9,13,057 फोर्म भरे जा चुके हैं अज मेर की बात करें तो वहाँ पर अभी तक 7,13,258 फोर्म फिल हो चुके हैं अलाबाद की बात करते तो वहाँ से 8,29,548 फोर्म फिल हो चुके हैं बैंगलोरू की बात करें तो वहाँ से 4,12,749 फिल फोर्म हो चुके हैं और भुपाल की बात करें तो अभी वहाँ से 5,98,742 फोर्म फिल हो चुके हैं तो फर्दर बात करते हैं आगे आता है भुवनेशवर तो भुवनेशवर में अभी तक 275,761 फॉर्म फिल हो चुके है बिलासपुर की बात करते तो वहाँ से 289,896 फॉर्म फिल हो चुके है चन्डिगड की बात करी जाए तो वाँ से 10,94,585 फॉम्फिल हो चुके है चनई की बात की जाए तो 8,58,914 फॉम्फिल हो चुके है और गोरतपुर की बात की जाए तो 5,85,245 फॉम्फिल हो चुके है फर्दर बात करते हैं गुहाटी में 4,89,250 फॉम फिल हो चुके हैं, कोलकता में 4,58,587 फॉम फिल हो चुके हैं, मुंबई में बात करते तो 7,98,956 फिल हो चुके हैं, पटना के बात किज़े तो 10,79,249 फॉम फिल हो चुके हैं तो फर्दर बात करते हैं रांची की, तो रांची में अभी तक 3,51,507 फॉम फिल हो चुके हैं, और सिकंद्राबाद में 11,36,589 फॉम फिल हो चुके हैं तो दोस्तो इनके अनुमान पे देखा जाएं, तो अभी तक सबसे ज़्यादा फॉम सबसे पहले नमबर पे सिकंद्राबाद में, दूसरे नमबर पे चंडिगड में, और तीसरे नमबर पे पटना में भरे जा चुके हैं अब जिन बच्चोंने फॉम नहीं भर रहा है तो वो कहा कहा के फॉम भरे, तो सबसे पहले यह काता है भुवनेश्वर जा सिरफ अभी तक 2.7 लाग फॉम फिल होए हैं, दूसरे नमबर पे आता है बिलासपूर जा 2.8 लाग फॉम फिल होए हैं, तीसरे नमबर पे आता है रांची जा 3.5 फॉर्म फिल हुए है और चोथे नमबर पे आता है कोलकता जा 4.5 फॉर्म फिल हुए है तो फ्रेंड्स इसके अनुमान पे देख लेना आपने फॉर्म कापर भरना और जिन्होंने भर दिया है वो अब त्यारी में जुट जाए मैं उमीद करता हूँ यह झाल सकते हैं